की माइनॉरिटी को और विशेषकर मुस्लिम भाइयों को भड़काया जा रहा है। देश में किसी की भी नागरिकता caa छीन ही नहीं सकता क्योंकि कानून में प्रोविजन ही नहीं है। caa जो शरणार्थी आए हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश से धार्मिक प्रताड़ना के कारण उनको नागरिकता देने का कानून है और मैं मानता हूं इसमें किसी का विरोध नहीं होना चाहिए।
जय श्री राम दोस्तों, भारत माता की जय। आज हम बात करने वाले हैं caa टॉपिक के ऊपर, जो कि citizenship amendment act 2019 भारत में लागू हो चुका है। और ये जैसे ही लागू हुआ, कुछ लोगों ने अफवाहें फैलाना शुरू कर दिया है कि इंडिया के मुसलमानों को इससे खतरा है और सरकार इनसे प्रमाण पत्र मांगेगी। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि सरकार इलेक्शन के सामने caa लागू करके अपना वोट बैंक बढ़ाना चाहती है। लेकिन ये पहले ही अमित शाह ने ऐलान कर दिया था कि caa कैसा भी लागू होगा।
गृह मंत्री जी, caa कब लागू होगा?
caa ये देश का कानून है, पत्थर पर लकीर है, ये वास्तविकता है, ये लागू होगा ही होगा और इस चुनाव के पहले हो, इसको कोई नहीं रोक सकता।
caa इंडिया में क्यों लाया गया, ये क्वेश्चन बार-बार लोग उठा रहे हैं। ये इसलिए लाया गया ताकि जो लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से जो नॉन मुस्लिम्स यानी कि हिंदू, जैन, सिख, बौद्ध और जैन, जो लोग वहाँ से आकर इंडिया में रहने लगे थे, उन्हें अभी तक सिटीजनशिप नहीं दी गई थी, उनके लिए ये एक्ट लाया गया है। और जो भी लोग 2014 से पहले आए थे उनके लिए एक ऑनलाइन पोर्टल भी बनाया गया है, जिसमें कि वो लोग जाकर अप्लाई कर सकते हैं। बस उन्हें ये बताना होगा कि वो लोग कब आए थे और कैसे आए थे, और उन्हें यहाँ की सिटीजनशिप मिल जाएगी बस। और कुछ लोग ये बात को लेकर बहुत ही बड़ा इशू बना रहे हैं और कह रहे हैं कि ये आने से इंडिया के मुस्लिमों को इससे खतरा है। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, ये सब अफवाहें फैलाई जा रही है। तो आप ऐसी बातों में ना आए और हमारे वीडियोस देखते रहे। और हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी बात कैसी लगी।